Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी? उमीद करता हूँ आपसी बहुत ही अच्छे होंगे और अपने पढ़ाई में प्यस्त होंगे तो लेकर आगे हम Class 12 Biology का Most Important जो Question है Ask इस पीडियो में देखेंगे और आपके संपूर किताब के जो तीन नंबर वाले प्रसन है और जो पांच नंबर वाले प्रसन है उनको मैं आज किस वीडियो में बताऊंगा इन सभी को आपको अभी कोई भी काम कर रहे है छोड़कर कॉपी पे लेकर बैठ जाएए और इन सभी प्रसनों को नोट में लिखते हुए चलिए क्योंकि ये VBI question है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इधर पांच नंबर वाले प्रसन लिखे हैं इधर तीन नंबर वाले प्रसन लिखे हैं बट सबसे पहले हम इधर से ही स्टार्ट करते हैं, पांच नमबर वाली जो प्रसने हैं, इसको हम एके करके जान लेते हैं, ठीके, तो सबसे पहला देखी हमने लिख दिया है, क्लास 12 बाइलोजी, BBI, Q2024, मतलब बोर्ड एक्जाम 2024 में इसकी बहुत ही संभावना है, पूछे उतना नहीं है, तो स्वाट में ही question को लिख लिया हूँ, इसलिए मैं कहूँगा, जो ऐसे मैं कह रहा हूँ, समझ जाएगा question को, अब ऐसे अपने, जो क्या होता है, notes में लिखिएगा, इसका मतलब क्या है, जो अलेंगिक जनन के बिभिन विदियो का उल्ले की जिए, इस प जूस नहीं होना है, दूसरा question है, कि द्विन इसे चन तथा त्री सलियन से आप क्या समझते हैं, इसका सची तरफ पूरा वर्णन आपको करना है, ठीके, ये सभी 5-5 नमबर वाले question है, तो आप इतना तो basic बात है, आप समझ गया होंगे, कि इन सभी को हमें 5-7 लाइन में ज जैसे कि आप जीवन परिशे लिखते हैं, एक पेज का, उसी प्रकार इस पर जो अलेंग एक जनन के दिधिन वीदियो का लेक करना है, तो एक पेज लिखना होगा, उसी तरह द्वी निसेचन और त्री सलियन से आप क्या समझते हैं, इसको भी एक पेज कम सकम लिखना होग तब जाकर आपको पांच नमबर मिलेंगे, ठीके ऐसे नहीं मिलने वाला, देखे मैं जूट क्यूं कहूं कि इतना ही लापलिक देंग तो हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको पूरा अच्छे से एक्स्प्लेन करना है, मैं आसा करता हूँ कि जो बिद्यार से इसके पूरा आपको डीटेल में एक्स्प्लेन कर देना है, भुरून प्रोस के बारे में, अगला आता है चोथा कि विजाडू का संरचना, अब जो विजाडू होते हैं, इसके संरचना का सचीतर वर्णन आपको कर देना है, समझ पा रहे हैं, तो इसको पूरा बेसिक टु सबसे पहला आप से पूछ लिया कि प्रजनन किसे कहते हैं, देखें प्रजनन का है या जनन का है, इससे कंफ्यूस नहीं होना है, दोनों बात एक ही होता है, तो प्रजनन से आप क्या समझते हैं, इसका सबसे पहले वर्णन कीजिएगा, उसके बाद जो मानो नर जनन तंतर होता है एक होता है मादा जननतंतर तो आपको दोनों याद कर लेना है जगा नहीं तबskinहिए मैंने नहीं लिखा याद रखेंगे नर जननतंतर और उसके साथ-साथ आपको मादा जननतंतर का वरणन करना होता है इसी तरीके से ये पूरा question पूछा जाता है कि प्रजजन से आप क्या समझते हैं तथा मानो नरजननतंत्र और मादा जननतंत्र का सचीतरवणन कीजिए तो इस प्रकार पूरा आपको explain करना है ठीके जी आसा करते हैं आप समझ पा रहे होंगे आते हैं छटे फर तो जनसंख्या विस्पोट तो देखिए सबसे पहला जनसंख्या विस्पोट वो निवारण निबंद इसका मतलब क्या है जनसंख्या विस्पोट क्या है इसको explain कर देना है उसके बाद आपको इसका कारण और निवारण बता देना है critical कि मतलब जन्सक्या स्पोर्ट है इसका कारण क्या है उसके बाद इसका निवारान क्या है कैसे मैं इसको आप इसको आप निबंध लिखना होता है तो यह आप कर लेंगे पांस नमबर वाला है एक्सप्लें तो करना भी पड़देगा अगला आता है हमारा शात्वा कि DNA की संरचना का वारसन और ग्रिक मॉडल तो देखिए मतलब एक वादा है DNA की संरचना तो DNA की संरचना लिखनी है और किनका मॉडल है ये तो वारसन और ग्रिक मॉडल जो है उनके जो मॉडल दिया था ग्रिक ने और वारसन ने उस model के अनुसार DNA की सवर्षना क्या है पूरा आपको explain करना होगा ठीक है और इसका बाद नीचे आता है कि RNA से आप क्या समझते हैं और इसके प्रकारों का वरणन करना है मतलब RNA क्या होता है और इसके प्रकारों का वर्णन करना है तो यह आपके संपूर हम किताब से बता रहे हैं इतना तो basic बात है कि आप समझ सकते हैं कि आपके book में class 12 कितना question है और कुछ question में से हम केवल आपको देख रहे हैं 13 हम question बता रहे हैं 5 परस नमबर वाले तो आप समझ परति serious हैं अपने माता-पिदा के नाम प्रोसन करने के लिए serious हैं अपना नाम करने के लिए serious हैं तो आप बिल्कुल करेंगे क्योंकि समझ पा रहे हैं नBeर नहीं आए का exam में बस पास हो जाएंगे तो पास होने से थोड़ी नहीं होता है फ़ोग नमबर आता है कोई भी competitive exam आपको देना है ठीक है तो उस समय क्या होता है मैरिट पर बनता है सब कुछ तो नंबर कम रहाएगा तो कुछ हो नहीं पर आएगा ठीक है यह रियाल्टी है तो नंबर तो लाना ही पड़ेगा तो नंबर लाने के लिए तो आपको पढ़ाई करने ही पड़ेगी इससे भी अच्छे से explain, अगला आता है, BT फसल से आप क्या समझते हैं, उधारन सहीत आपको explain कर देना है, तिके, वायू प्रदूसर का कारण क्या है, निवारन क्या है, इसकी संपूर आपको ब्याख्या कर देना है, या कभी-कभी निबंद के तरह से यह पूछ लिया जाता है, तिके, परितंत्र होते हैं, इसकी, जो क्या होते है, घटकों की आपको ब्याख्या कर देना है, पूरा explain कर देंगे, मिल जाएक आपको, अगला आता है, जो हमारा 13 अंतिम प्रस्न है, कि जीन चिकत्सा से आप क्या अभिपराय है, मतलब जीन चिकत्सा होता है, इससे क्या अभिपर क्या आप समझते हैं पूरा आपको अच्छे से explain करतेंगे तो देखिए मैं आसा करता हूं कि यह जो question है इसको notes में आपने लिख लिया होगा और इन सभी को आप त्यार कर लेंगे कम से कम इतना तो त्यार कर ही लिजिए मैंने तो आपको संपूर कीताब के biology के संपूर कीताब से 50 question आपको बताए हैं तो 50 question छोड़िए अगर आप नहीं कर रहें तो मैं क्या कर सकता हूं बट कम से कम मैं यह कहूंगा कि हाथ जोड़ा हूं कि विजिया अगर आपको अच्छे number से pass होना है तो कम से कम इतना तो त्यार कर लिजिए 5 number वाले अगर इतना त्यार कर लेते है तो मैं पूरी विश्वास से कह सकता हूं कि इसी के अंडर में आपका question आएगा और आपको full number मिल जाएंगे ठीक है एक भी question आपसे shoot एगा नहीं समझ के होंगे इसके screenshot ले लीजे ठीक है इसको ले लीजे screenshot मैं आशा करता हूँ आप ले लिया होंगे ठीक है आते हैं आप 3 numbers वाले प्रस्ण पे इसको भी हम समझ लेते हैं हमने लिखा लिखा है इसको भी हमने swatch में लिख्या है समझते हुए जाना है उसके बाद लिखना है आपको तकिए यहां पर कहा गया कि काई प्रवर्दक की प्रकृति विदियो का उल्लेक मतलब कहा गया कि काई प्रवर्दक के प्रकृति विदियो का उल्लेक आपको करना है पूरा आपको एक्स्प्लेन कर देना है तब आपको तीन नंबर मिलेंगे यह सभी विवी आई क्वेस्चन है अग इप्वार्टेंट है, अगला हाता है कि micro propagation को समझाए, तो micro propagation जो होता है, इसको आपको क्या करना है? explain कर देना है, important topic है, अगला आता है कि देखिए, यहां पर कहा गया, सुकर्जनन, सुकर्जनन कै है, या अथ़वा में अंड जनन का है, दोनों का मतलब एकी होता है, या तो सुक्र जनन का है, या तो अंड जनन का है, तो इनको आपको समझाना है, explain कर देना है, ठीके, तो इससे आपको conscious नहीं या दोनों का नाम एकी है, ठीके, अलग अलग नाम है, बट एक ही topic है यह सभी, ठीके, दोनों का अपर परागरण में अंतर तो स्वापरागरण अपर परागरण में क्या डिफरेंट होता है क्या अंतर होता है यह आप त्यार कर लिजेगा वैसे तो मैंने बैलोजी के हमने आपको बताया है 15 महत्तपूर अंतर को आपको बता दिया है 15 महत्तपूर हमने टिपडिया आपको कि यह सबी टिपडियों को त्यार कर लिजेगा ठीक है पचास महत्तपुर्ण हमने question को कराया है तो जितना हम करा रहे हैं biology में कह रहे हैं उतना यह आप त्यार करते हैं तो आपको कोई रोक नहीं सकता है बहुत ही अच्छे नंबर से आप पास होंगे ठीक है otherwise आप एक बात औ मुकों में ढूंदने के पस्चात मतलब बहुत ही मेहनत के पस्चात ही हमें मिला है इसको तब जाकर मैं आपको बता पा रहा हूं ठीक है otherwise मुझे biology उतना अच्छा समें explain नहीं कर पाऊंगा जितना मैं physics और chemistry क्या कर देता हूं जो student हमसे physics और chemistry पढ़ते हैं उनको पता होगा कि ठीक है काम भरके तो मैं पढ़ाई देता हूं आप बताए का कैसे पढ़ाते हैं मुझे लगता है कि मैं जो पढ़ाता हूं सायद आपको मैं जो सिखाता हूं आपको समस में आ जाता है इसलिए आपका इतना अच्छा response में मिलता है तो बहुत ही खुसी होती है आप लोग कमेंट करते हैं तो ऐसी बात नहीं है मैं आपकी सभी कमेंट को देखता भी हूं पढ़ता भी हूं और जो कमेंट रियालिटी वाली होती है मतलब उसको जबात देने वाला होता है कि हां इनका ओतर हमें कमेंट सक्षा में बताना चाहिए तो मैं उसे reply भी ज़रूर करता हू ऐसा बात नहीं है तो यह सभी question है तो मैं biology तो पढ़ाता नहीं हूं और जो student मुझसे जुड़े हुए है biology की भी student है math की भी student है तो math वाले को लिए तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है क्योंकि मैं science ही पढ़ाता हूं तो physics chemistry उनका पढ़ना है और जो biology की student है तो physics chemistry तो पढ़ी biology पढ़ना है तो मैं कम सकम इतना हो सके मुझे उतना तुम्हें उनका सहयोग करूंगा है करना भी चाहिए तो उसलिए मैं question is भी ढून कर बता रहा हूं बहुत ही महनत लगता है तो कम सकम मैं कहूंगा कि अगर महनत थोड़ा सा भी आपको लग रहा है कि आपके लिए महनत क कर लीजिए आप भी थोड़ा सा महनत कर लीजिए और coffee pen में लिखते हुए चलिए और इन सभी को heading wise heading आपको त्यार कर लेना है रोजाना अगर एक एक topic भी पढ़ते हैं तो कितना है लगबाई इधर है पन चौदा इधर है तेरह मतलब 27 question है एक महीने में पूरा समाप्त हो जाएगा एक महीने से भी में दो-तीतीं दीन颜UNG कमी लग रहा है है तो कर लेंगे आप ठीके न इतना कर लेता है तो बहुत मैं कहूंगा कि अच्छा है अगला का नियम क्या होता है यह आपको बता देना है मैंडल के वॉंसगती वंसगती के सिध्धांत मैंडल के एक एक क् explain कर देना है ठीक है अगला आता है कि लिंग सहलंगन के गुडु का गुडु से आप क्या समझते हैं तो जो लिंग सहलंगन होता है इनके गुडु का आपको explain कर देना है ठीक है यह भी very important topic है अगला आता है यह देखिए cancer तो cancer रोग का कारण और रोग थाम ठीक है तो cancer रोग का कारण क्या होता है ठीक है इसका रोग थाम मतलब कैसे इसका निवारान कर सकते हैं इसका लच्छन क्या क्या होता है यह आपको explain कर देना है समझभा रहे हैं important very important topic है अगला आता है कि PCR पर टिपड़ी तीपड़ी लिखने class 12th biology important typically brother sir तो आपको video मिल जाएगा समझभा रहे हैं अगला आता है संक्रमन रोग अब संक्रमन रोग क्या होता है इसका कारण क्या होता है इसका रोग थाम क्या होता है और इसका लच्छन क्या होता है यह भी आपको important है बता देना है अगला आता है बरहावा की gene चिकित्सा से आप क्या अभी प्राय है यह आपको बताना है ठीक है अनुवान से की जो क्या है engineering क्या होता है यह आपको बताना है और red data book क्या होता है इसके बारे में भी explain कर देना है तो यह हुए आपके 3 नंबर वाले प्रसंद यह हुए आपके 5 नंबर वाले प्रसंद इसे चाहें त तो मैं आशा करता हूँ, आपने ले लिया होगा, मैं यही कहूँगा, कि इन से भी question को आपको बिल्कुल तियार कर लेना है, otherwise मैं जितना हो सकेगा, मैं biology में भी help करूँगा, ठीक है, otherwise physics chemistry के में तो आप जानती है, पूरा serious हो का आपको पढ़ाई भी किराया जा रहा है, आपका chemistry भी complete है, उसके बाद हमने session स्टार्ट किया है, जिसमें हम numerical को करा रहे है, physics और chemistry के, जो संपूर्ण कीताब के BBI है, तो उन सभी numerical को तियार कर लिजे, ठीक है, तो ऐसे यहाँ पढ़ाई करते हैं, description box में हमने link दिया है, तो वहाँ पर physics chemistry का, हिंदी का, इंगलिस का और telegram का link दिया गया है, तो आप telegram को join हो जाईएगा, और physics और chemistry या कुसी के भी पढ़ाई करना है, तो उस पर link पर click करेंगे, आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे, तो वहाँ से जो BBI question है, उनको आप तियार कर सकते हैं,